दोस्तों, आप सभी का स्वागत है tech akrar YouTube चैनल पे। इस वीडियो में आपको बताएंगे india post payment bank में आपका अकाउंट है और india post payment bank से आपका npci यानी आधार dbt गवर्नमेंट की तरफ से जो भी ई श्रम कार्ड हो चाहे किसी भी तरह के कोई भी योजना का पैसा आता है तो npci dbt से लिंक रहता है आपका अकाउंट। तो आपको उसी अकाउंट में आपको जो भी है सरकार की तरफ से आपको जो बेनिफिट आपको दिया जाता है। तो दोस्तों, आपका npci सर्वर से आपका अकाउंट लिंक है कि नहीं, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी आपको बताएंगे कैसे आप अपना स्टेटस को चेक कर पाएंगे और npci सर्वर से आपका कौन सा अकाउंट लिंक है आपको भी आपको बताएंगे। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर हमारे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आपको india post payment bank का आपको अपना npci सर्वर से लिंक है कि आपका नहीं, तो आपको यहाँ पर अपना जो भी india post payment bank का एम पिन है, आप मोबाइल बैंकिंग का एम पिन आपको यहाँ पर इंटर कीजिएगा। आपको यहाँ पर थ्री डॉट का ऑप्शन दिख रहा है, आपको यहाँ पर थ्री लाइन पर आप क्लिक करेंगे। आपको यहाँ पर देख सकते हैं home, send money, beneficiary, manage bill pay और यहाँ पर देख सकते हैं सर्विस का ऑप्शन दिख रहा है, सर्विस पर आपको क्लिक करना होगा। आपके npci सर्वर से आपका लिंक है अकाउंट, आप कैसे चेक करेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर M M I D, mobile number, money transfer और यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको नॉमिनी अपडेट, पिन कार्ड और यहाँ पर देख सकते हैं आधार सीडिंग का ऑप्शन दिख रहा है। आपको आधार सीडिंग पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा npci aadhaar seeding से यहाँ पर सक्सेसफुली लिंक है। यहाँ पर देख सकते हैं उन्नीस दस दो हज़ार इक्कीस से यहाँ पर ये npci सर्वर से india post payment bank में लिंक है। तो दोस्तों, आपका npci सर्वर से लिंक नहीं रहेगा तो आपको यहाँ पर ऑप्शन आएगा कि आपको लिंक करने के लिए। तो दोस्तों, हमने ऑलरेडी वीडियो बनाया है कैसे आप npci सर्वर से अपना अकाउंट को लिंक कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप चेक करना चाहते हैं कि आपका बैंक अकाउंट कौन सा बैंक अकाउंट जो दूसरा अकाउंट है npci सर्वर से लिंक है नहीं, तो दोस्तों आपको गूगल क्रोम ब्राउज़र पर जाना होगा। जैसे हम यहाँ पर गूगल क्रोम ब्राउज़र पर जाएंगे और यहाँ पर आपको सर्च कर लेना होगा। आपको यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर अपना जो भी है आप यहाँ पर सर्च कर लीजिएगा। जैसे आधार, आधार यहाँ पर सर्च कीजिएगा। जैसे हम आधार यहाँ पर सर्च करेंगे और यहाँ पर देख सकते हैं आधार और यहाँ पर देख सकते हैं आपको बैंक, बैंक लिखना होगा, आधार लिंकिंग बैंक, और यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप यहाँ पर सर्च करेंगे आपको यहाँ पर बताया जाता है कि आपको यहाँ पर क्लिक कीजिएगा फर्स्ट वाले लिंक पर। फर्स्ट वाले लिंक पर आप क्लिक करेंगे, आपको अपना अकाउंट जब चेक करना चाहते हैं कौन सा अकाउंट से आपका बैंक अकाउंट लिंक है, तो दोस्तों आपको अपना आधार नंबर इंटर कीजिएगा और यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको एक कैप्चा दिख रहा है, आपको इस कैप्चे को इंटर करके सेंड ओटीपी पर आपको क्लिक करना होगा।
तो दोस्तों अपना आधार डिटेल कैप्चा इंटर करके सेंड ओटीपी पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे आप सेंड ओटीपी पर आप क्लिक करेंगे, आपके जो register mobile number Aadhaar card से लिंक है तो आपके ओटीपी आएंगे, ओटीपी यहाँ पर आपको इंटर कर देना होगा। जैसे हम ओटीपी यहाँ पर इंटर करके सबमिट पर क्लिक करते हैं तो दोस्त तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हमारे आधार कार्ड से जो भी आपका npci सर्वर से लिंक है, आधार कार्ड का चार अंक और आपको यहाँ पर बैंक का name India post payment bank यहाँ पर बता रहा है। उसमें भी आपको देख सकते हैं उन्नीस दस दो हज़ार इक्कीस भी दिखा रहा था इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के इस एप्लीकेशन में। तो दोस्तों आप ऐसे ही आप अपना जो भी है npci सर्वर से अपना लिंक है account India post payment bank, तो दोस्तों ऐसे ही चेक कर पाएंगे। और आपके पास कोई भी अकाउंट नहीं है, कोई भी आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का बस है, तो आप ऑनलाइन आप कैसे चेंज करना होगा। और किसी बैंक में npci सर्वर से आपका अकाउंट लिंक है तो आपको वहां पर उस अकाउंट को डिसेबल कराना होगा। जैसे npci सर्वर को डिसेबल करा के आप ऑनलाइन अपने ऑनलाइन आप अपने mobile banking India post payment bank से आप ऑनलाइन अपने npci सर्वर से लिंक कर सकते हैं। आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक रहेगा तो npci सर्वर से ऑनलाइन आप लिंक कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे ही आप अपना npci सर्वर से आपका लिंक है अकाउंट की नहीं है, आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं कौन सा अकाउंट आपका npci सर्वर से लिंक है वो भी चेक कर सकते हैं। और आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और tech akrar चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले ठीक है, बाय, थैंक यू।